21 जून को सूर्य ग्रहन लगने वाला है भारतियों में ग्रहन का पालन करने की मान्यता है भारे देश में सूर्य ग्रहन हो या चंद्र ग्रहन इसका पालन करना अनिवार्य है 21 जुन 2020 को सूर्य ग्रहन प्रात्य 9 बचकर 26 मिनट से अप्राहन की बचकर 28 मिनट पर रहेगा बताया जा रहा है कि इस सूर्य ग्रहन में दिन में अंधिरा जादा होगा इसलिए जादा तर देश के कई जगाहों पर दिन में तारे दिखाए देंगे ग्रहन लगने से पहले सूतक काल लगता है और इस सूर्य ग्रहन में सूतक काल चरिमार शाम यानि बेश जुन को रात 9 बचकर 15 मिनट से लग जाएगा आपको बता दें कि सूतक काल से ही मंदर और धानमिक स्थल्थ बंग किये जाएंगे ग्रहन काल में गर्वरवती महिला को घीख खुद का और अपनी बच्चे का खास खयाल रखना है तो आईए देखते हैं सूतक काल से ग्रहन खत्म होने तक किन-किन बातों का खास खयाल रखना चाहिए क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए सूर्य ग्रहन में क्या ना करें सूर्य ग्रहन के दोरान शुब या नाया कार्य नहीं करना चाहिए अगर आपने भोजन किया है तो जितने अन्ने के दाने खाते हैं उतने वर्षों तक नरक में वास करना पड़ता है बूढ़ी, बालक और रोगी एक प्रहर पूर्व खा सकते हैं नमबर त्री, मानिताओं के अनुसार गर्वर्वती महिला को कुछ सबसी काटना, कपड़े सिलना या पिलाना नहीं चाहिए इसे होने वाले बच्चे के शारिरिक दोश होने की संभावना होती है ग्रहन के समय तेल लगाना, जल पीना, केश बनाना, संभुक करना, मंजन करना, वस्तर निचूडना, ताला खोडना आदी वर्जित है ग्रहन के दोरान सोना नहीं चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति रूगी होता है मालिश या उप्टन लगाने से कुष्ट रोख और स्त्री प्रसंग से अगले जनमे सूर की योनी मिलती है ग्रहन के दिन पत्ते, लकडी और पूल नहीं तोड़ना चाहिए सूर्य ग्रहन में क्या करे ग्रहन समाप्त हो जानी पर स्नान करके उजित व्यक्ति को दान करने का विधान है ग्रहन के समय गुरु मंत्र, इश्टु मंत्र अत्वा भगवानम नाम का अवश्य जब करे ना करने से मंत्र को मलीनता प्राप्त होती है 3. ग्रहन के बाद पुराना पानी और अन फेक देना चाहिए, नया भोजन पका कर खाएं और ताजा पानी भर कर पी 4. सूर्य ग्रहन के दोरान और सूर्य ग्रहन खत्म हो जाने के बाद इन बातों का खास खयाल रखे डेली ट्रेंटिंग ड्यूस के रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंट्रस्टिंग ड्यूस के लिए